अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम लोग first year Balochistan board biology start करेंगे, ठीक है? तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा इस वीडियो में बायोलॉजी का इंट्रोडक्शन दूंगी, ज़ूलॉजी क्या होती है, बॉटनी क्या होती है और चैप्टर्स कौन कौन से होते हैं, पहचान कैसे होती है कि कौन सा चैप्टर ज़ूलॉजी का है, कौन सा चैप्टर बायो बॉटनी का है, थोड़ा सा इस हवाले से बताऊंगी। फिर उसके बाद मैं आप लोगों को ये बताऊंगी कि स्मार्ट सिलेबस क्या है। स्मार्ट सिलेबस जैसे कि सबको पता है कोरोना वायरस की वजह से पढ़ाई इस साल सही से नहीं हो पाई है, स्कूल्स कॉलेजेस ज़्यादातर बंद रहे हैं, तो गवर्नमेंट ने पेपर्स में मतलब बच्चों का सिलेबस ही कम कर दिया है, तो क्योंकि बच्चों ने अच्छे तरीके से पढ़ाई नहीं हो पाई बच्चों की, तो गवर्नमेंट ने हमारी ये डिसाइड किया कि सिलेबस कम कर दिया जाए ताकि पेपर्स लेने में ज़्यादा मुश्किल ना हो, ठीक है। तो वो जो कम हुआ हुआ सिलेबस है वो स्मार्ट सिलेबस है। फिर मैं आप लोगों को स्मार्ट सिलेबस का बताऊँगी, लेकिन बायो में मैं आप लोगों को पूरा का पूरा स्मार्ट सिलेबस इसी ही वीडियो में नहीं बताऊंगी, मैं चैप्टर वाइज आप लोगों को स्मार्ट सिलेबस बताऊंगी। आज हम लोग इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर वन, तो मैं आप लोगों को चैप्टर नंबर वन के स्मार्ट सिलेबस का पूरा इंट्रोडक्शन दूंगी, एक एक पेज खोल के दिखाऊंगी। लेकिन जब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे फिर आगे कौन से चैप्टर्स हैं, कौन से नहीं हैं, कौन से चैप्टर में से कौन कौन से टॉपिक्स आएंगे, कौन कौन से नहीं आएंगे, ये सब कुछ जैसे जैसे हम जिस जिस चैप्टर पर पहुंचेंगे उस चैप्टर के साथ साथ ही बताऊंगी। आज हम लोग चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करेंगे, तो आज मैं चैप्टर नंबर वन के स्मार्ट सिलेबस का इंट्रोडक्शन दूंगी, देन हम लोग इंशाल्लाह चैप्टर नंबर वन स्टार्ट कर देंगे और देखते हैं फिर इस वीडियो में कितना चैप्टर हो पाता है, जितना नहीं होगा वो फिर नेक्स्ट वीडियो में होगा। तो चलें हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखें बायोलॉजी, ठीक। बायोलॉजी बायोलॉजी क्या है? बायो मीन्स लाइफ और लॉजी मीन्स स्टडी, ठीक है। तो सिंपल स्टडी अबाउट लाइफ या लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बारे में जो भी स्टडी हम करें वो in the field of biology की जाती है, ठीक। मतलब अब लाइफ में क्या क्या चीज़ें शामिल हो जाती हैं, लाइफ में तमाम लिविंग ऑर्गेनिजम्स आ जाते हैं ना, प्लांट्स, एनिमल्स, और फिर मज़ीद इसकी क्लासिफिकेशंस हो जाती हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स की, plants, animals, virus, bacteria, micro organisms समझ लें। तो ये तमाम चीज़ें किस में आ जाती हैं, बायोलॉजी में आती हैं, क्योंकि प्लांट्स भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, इसलिए हम बायो में प्लांट्स की भी स्टडी करते हैं, ठीक है। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को अभी हम डालते हैं एनिमल्स में, ठीक है। हम अभी सिर्फ ये दो चीज़ें रखते हैं, प्लांट्स एंड एनिमल्स, ठीक है। प्लांट्स जो पेड़ पौधे वगैरह टाइप जितनी भी चीज़ें हो गई, और एनिमल्स जानवर टाइप, हम इंसान भी एनिमल्स में काउंट होते हैं, हम सोशल एनिमल्स हैं। और जितने भी छोटे मोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो इंसानी आँख से नहीं देखे जाते, माइक्रोस्कोप से देखे जाते हैं, बैक्टीरिया हो गया, फंगस हो गया, ये सारी चीज़ें एनिमल्स के अंदर हम फ़िलहाल के लिए सपोज कर लेते हैं, ओके।
सो, अब ऐसा मुमकिन नहीं था कि तमाम चीज़ों को एक ही ब्रांच के अंदर पढ़ा जाए। तो आसानी के लिए क्या कर दिया गया है, बायोलॉजी को दो मज़ीद ब्रांचेस में तकसीम कर दिया गया है। प्लांट्स की स्टडी हम लोग करते हैं, सॉरी प्लांट्स की स्टडी हम लोग करते हैं बॉटनी में, क्योंकि बॉट बॉट बॉटन मीन्स प्लांट, ठीक है। तो बॉटनी में हम लोग प्लांट्स की स्टडी करते हैं और एनिमल्स की स्टडी करते हैं हम लोग जूलॉजी में, क्योंकि जू का मतलब है एनिमल्स, वैसे भी जू में एनिमल्स ही रहते हैं, सबको पता होगा। तो जूलॉजी मतलब यहाँ पर हम किसकी स्टडी करते हैं, लॉजी मतलब स्टडी, तो हम एनिमल्स की स्टडी करते हैं जूलॉजी में, ठीक है। तो होप होप्स हो कि आप लोगों को आइडिया हो गया होगा कि बॉटनी क्या है और जूलॉजी क्या है। मैं आप लोगों को एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन दे दूँ। यहाँ पर जो चैप्टर, यहाँ पर जो इंडेक्स है तो आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि chapter number one cell structure and in functions. तो ज़ाहिर है सेल के बारे में बात हो रही है, ह्यूमन सेल्स के बारे में या एनिमल सेल्स के बारे एनिमल सेल्स के बारे में बात होती है नॉर्मली, तो ये जूलॉजी में आ जाएगा। बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स की बात हो रही है, फिर से ये जूलॉजी में आ जाएगा, ठीक। एंजाइम्स, एंजाइम्स भी इंसान के अंदर, जानवरों के अंदर होते हैं, प्लांट्स के अंदर भी होते हैं, लेकिन इस चैप्टर में हम लोग एनिमल्स एंजाइम्स के बारे में पढ़ेंगे, तो जूलॉजी का चैप्टर है। फिर आप लोग उसके बाद देखें फोटोसिंथेसिस, सेल्यूलर रेस्पिरेशन, फॉस्फोरेस्पिरेशन। फोटोसिंथेसिस वो प्रोसेस है जिसके ज़रिए प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं in the presence of sunlight, ठीक है, सनलाइट, एयर, वाटर एटसेट्रा। तो ये वाला चैप्टर देखें प्लांट से रिलेटेड है, तो ये वाला चैप्टर किस कैटेगरी में चला जाता है, बॉटनी की कैटेगरी में, ठीक है। अब क्योंकि जूलॉजी का सॉरी बायो का पेपर एक कंबाइंड बायो का पेपर नहीं होता है, बॉटनी और जूलॉजी दो अलग अलग हिस्सों में पेपर होता है, तो दोनों का सिलेबस भी अलग अलग है। हाँ, बुक एक है लेकिन बुक में चैप्टर्स डिवाइडेड हैं कि फलाने फलाने चैप्टर्स जूलॉजी के हैं और फलाने फलाने चैप्टर्स बॉटनी के हैं, ठीक है। तो फिर वही चैप्टर जो जूलॉजी के होंगे वो जूलॉजी के पेपर में आएंगे और जो बॉटनी के चैप्टर्स होंगे वो बॉटनी के पेपर्स में आएंगे। तो इसमें कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है। मैं आप लोगों को आज स्टार्ट करवा रही हूँ चैप्टर नंबर वन। हर चैप्टर, कौन सा चैप्टर जूलॉजी का है, कौन सा चैप्टर बॉटनी का है, किस चैप्टर के कौन कौन से टॉपिक्स आएंगे, ये सब कुछ जैसे जैसे हम जिस जिस चैप्टर पर पहुँचेंगे मैं उस उस चैप्टर पर आप लोगों को बता दूंगी साथ के साथ। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर वन जो है जूलॉजी का, ठीक है। ये चैप्टर है जूलॉजी का, जूलॉजी के पेपर में आएगा, जूलॉजी में इसकी हम लोग तैयारी करेंगे। और आ, कोशिश मेरी यही है कि पहले मैं आप लोगों को जूलॉजी ख़त्म करवा दूँ, लेकिन अगर बीच में मैं कोई बॉटनी का चैप्टर स्टार्ट करती हूँ तो भी मैं आप लोगों को साथ के साथ उसके बारे में बता दूँगी, ठीक है। जो जिस पोर्शन से ताल्लुक़ रखता होगा मैं साथ ही बता दूँगी और जिस चैप्टर का जो कुछ भी स्मार्ट सिलेबस में इंक्लूड होगा वो भी साथ के साथ बता दूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं chapter number one, cell structure and functions. Okay, तो सबसे पहले मैं इसके स्मार्ट सिलेबस का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूं। अच्छा, एक और बात क्लियर कर दूं कि स्मार्ट सिलेबस सिर्फ 2021 के लिए है, ठीक है। तो अगर 2021 के एग्जाम्स के बाद कोई इस वीडियो को देख रहा है तो प्लीज़ इस स्मार्ट सिलेबस को फॉलो मत कीजिएगा, उसमें पूरा चैप्टर इंक्लूड होगा। ये टू में सिर्फ स्मार्ट सिलेबस आया है, सिर्फ 2021 में जो बच्चे एग्जाम्स देंगे सिर्फ उनके लिए स्मार्ट सिलेबस आया है। ये जो टॉपिक्स हैं सिर्फ उन बच्चों के लिए शॉर्ट किए गए हैं, चैप्टर सिर्फ उन बच्चों के लिए शॉर्ट किया गया है। नेक्स्ट ईयर से जितने भी एग्जाम्स होंगे 2022 एंड ऑनवर्ड्स, उसमें पूरा पूरा चैप्टर ही इंक्लूडेड होगा। ओके, सो ये सिर्फ 2021 वाले बच्चों ने ये फॉलो करना है, ये शॉर्ट सिलेबस। ओके, तो चलें, अ, मैं आप लोगों को पहले ये बता दूँ कि क्या क्या है इस चैप्टर से। Cell functionation, sorry, cell fractionation and centrifugation, ठीक है, आप लोग साथ ही साथ मार्क कर लें या कहीं पर नोट कर लें, मर्जी है आप लोगों की। Techniques used in cell biology actually है सिलेबस में, techniques used in cell biology. अब इस बुक में एक से ज़्यादा बहुत सारी टेक्निक्स दी गई हैं, तो उनमें से कुछ टेक्निक्स शामिल हैं और कुछ टेक्निक्स शामिल नहीं हैं, तो आप लोग टिक मार्क कर लें। Techniques used in cell biology, उसमें से कौन कौन सी टेक्निक्स हैं, सेल फ्रैक्शनेशन एंड centrifugation है, देन डिफरेंट स्टेनिंग भी है, देन माइक्रोस्कोपिक डायसेक्शन और माइक्रो डायसेक्शन भी है, जिस जिस पर डबल टिक है ना वो तमाम टॉपिक्स इंक्लूडेड हैं। टिश्यू कल्चर है, टिश्यू कल्चर के बाद क्रोमेटोग्राफी नहीं है, ठीक है, ये स्किप कर दिया गया है। क्रोमेटोग्राफी के बाद इलेक्ट्रोफोरेसिस है, फिर उसके बाद स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री और माइ-, अ, माइक्रोस्कोपी, ये सब कुछ नहीं है। ओके, अ, ये सब कुछ भी नहीं है। देन आ जाए आप लोग next topic, cell wall and plasma membrane. इस टॉपिक में देखें मजीद दो हेडिंग्स हैं, एक सेल वॉल की है, एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन की है, सही। तो सेल वॉल इंक्लूड नहीं है, जस्ट प्लाज्मा मेम्ब्रेन इंक्लूडेड है। अगेन मैं रिपीट करूंगी, ये सिर्फ 2021 वाले स्टूडेंट्स के लिए, आगे वालों ने जाहिर है ये भी पढ़ना है, ठीक है। अभी जिनके एग्जाम्स हैं उनका, उनके लिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन इंक्लूडेड है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाद fluid mosaic model, then protein of plasma membrane, फिर उसके बाद role of plasma membrane with its environment. अच्छा जी, फिर उसके बाद, अ, साइटोप्लाज्म और ऑर्गेनल्स में से कौन-कौन से ऑर्गेनल्स शामिल हैं, सॉरी, अ, हाँ, कौन-कौन से ऑर्गेनल्स शामिल हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाद, अ, functions of endoplasmic reticulum, E R मतलब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ओके, सो इसके फंक्शंस हैं। देन हमारे पास है राइबोसोम्स, ठीक है, राइबोसोम्स के बाद है हमारे पास गोल्जाई कॉम्प्लेक्स, गोल्जाई कॉम्प्लेक्स के बाद है हमारे पास लाइसोसोम्स। लाइसोसोम्स पूरा टॉपिक इंक्लूडेड है, लेकिन लाइसोसोम्स से रिलेटेड यहाँ पर उसकी डिजीजेस दी गई हैं, स्टोरेज डिजीजेस ये इंक्लूड नहीं है, ठीक है। लाइसोसोम का पूरा टॉपिक है यहाँ से लेकर यहाँ तक, स्टोरेज डिजीजेस इंक्लूड नहीं है, ना ग्लाइकोजेनेसिस, अ, टाइप 2 डिजीज है, ना टे, ना टे सेक्स डिजीज है, ठीक है, स्टोरेज डिजीजेस शामिल नहीं है। देन लाइसोसोम्स के बाद आता है हमारे पास माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया भी इंक्लूडेड है। फिर माइटोकॉन्ड्रिया के बाद है हमारे पास हाँ प्लास्टिड्स नहीं है, प्लास्टिड्स के बाद साइटोस्केलेटन, साइटोस्केलेटन आएगा, देन साइटोस्केलेटन के बाद सेंट्रियोल्स, ओके, सेंट्रियोल्स के बाद cilia and flagella, cilia and flagella के बाद न्यूक्लियस, ठीक, न्यूक्लियस के बाद है हमारे पास बस, न्यूक्लियस के बाद बस ख़त्म। लेकिन मैं आप लोगों को एक बात ये कहना चाहूँगी कि अगर हो सके तो आप लोगों ने ये वाला चार्ट ज़रूर, ये वाला टेबल ज़रूर देखना है। वैसे तो डिफरेंसेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, आते हैं एग्जाम्स में, इंपॉर्टेंट भी होते हैं और हर किसी को पता भी होना चाहिए। तो जस्ट नॉलेज के लिए ये डिफरेंसेस पढ़ लीजिएगा, पेपर में ये इंक्लूड नहीं है। नॉलेज के लिए मैं आप लोगों को समझा दूंगी क्योंकि ये आपके कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करता है, ठीक है। आगे आप किसी भी चैप्टर में जाएंगे कहीं ना कहीं इस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाएगी, तो मैं ये डिफरेंसेस आप लोगों को साथ ही पढ़ा दूंगी। और इसके अलावा ये चार्ट आप लोगों ने लाजमी देखना है क्योंकि ये चार्ट शॉर्टली सब कुछ एक्सप्लेन कर रहा है। जैसे इस चार्ट को अगर आप लोगों ने पूरा नहीं याद करना तो बेशक मत कीजिए, लेकिन इस चार्ट में कुछ जो चीज़ें आप लोगों की इंक्लूडेड है, जैसे सेंट्रियोल आप लोगों का इंक्लूडेड है, सेंट्रियोल के अलावा सिलिया एंड फ्लैजिला आप लोगों का इंक्लूडेड है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इंक्लूडेड है, तो इन चीज़ों के बारे में ज़रूर आप लोग पढ़ लीजिएगा क्योंकि उनका स्ट्रक्चर यहाँ पर डिफाइन कर दिया गया है और उनका फंक्शन भी यहाँ पर शॉर्टली डिफाइन कर दिया गया है। तो भले लॉन्ग आप लोगों को हो ना हो, लॉन्ग भी होना चाहिए जाहिर है याद, लेकिन ये यहाँ पर जो है ना फिंगर टिप्स पर सारी बातें रह जाती हैं इधर से तैयारी करने पर, ठीक है। तो ये टेबल बेशक इंक्लूड नहीं है, लेकिन आप लोगों ने इसमें से जो जो टॉपिक्स आप लोगों के इंक्लूडेड हैं वो सारे करने हैं। ओके, सो चलें, स्मार्ट सिलेबस का इंट्रोडक्शन हो गया चैप्टर वन का। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं फाइनली चैप्टर वन। ओके, देखते हैं इस वीडियो में कितना हो पाता है। तो चलें, सबसे पहले मेरा आप लोगों से एक सवाल है कि सेल क्या है, व्हाट इज सेल? सेल के बारे में कुछ बेसिक बातें आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। मेरा सिर्फ मकसद यही नहीं होता कि जो टॉपिक है कोचिंग वालों की तरह या ट्यूशन वालों की तरह सिर्फ उस टॉपिक को पढ़ाओ और जान छुड़ाओ, नहीं। जब मैं पढ़ाती हूँ तो इस तरीके से पढ़ाती हूँ कि बच्चे को पूरा मतलब बेस उसके स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, उसके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, ठीक है। तो जब हम लोग इतना बड़ा सेल के सेल से रिलेटेड चैप्टर पढ़ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि सेल क्या है। सेल मैं आप लोगों को शॉर्टली बताती हूँ कि बेसिक स्ट्रक्चर है लाइफ का। बेसिक जैसे नहीं होती कि किसी इमारत की एक ईंट, एक एक ईंट किसी भी इमारत की क्या होती है, बिल्कुल बुनियाद होती है। अगर एक ईंट भी निकालते जाए तो कहते हैं कि इमारत गिर जाएगी, है ना। तो उसी तरीके से सेल जो है वो हमारी बॉडी का बेसिक यूनिट होता है, हमारी पूरी बॉडी सेल से मिलकर बनती है, सही, क्योंकि सेल के ही अंदर सब कुछ है जो हमारी बॉडी के फंक्शंस परफॉर्म कर रहा होता है। कैसे, हमें इस चैप्टर में पता चल जाएगा, ठीक है। Cell is the basic unit of life. सबसे पहले तो ये बात आप लोगों को पता होनी चाहिए। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है, cell is the structural, cell से ही हमारी बॉडी का पूरा स्ट्रक्चर बनता है, and functional unit of living organisms, और सेल में ही वो तमाम चीज़ें शामिल हैं जिससे हमारी बॉडी के तमाम फंक्शंस परफॉर्म किए जाते हैं। तो सेल को स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट कहा गया है किसी भी जानदार का, ठीक है। अच्छा, अब बायो की ऐसी ब्रांच, बायोलॉजी में भी डिफरेंट ब्रांचेस हैं, नाइन्थ क्लास में ऑफ कोर्स आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो बायो की ऐसी ब्रांचेस, ऐसी ब्रांच जिसमें हम सेल के रिलेटेड स्टडी करें, सेल के स्ट्रक्चर की, फंक्शन की, कंपोनेंट्स की, किसी भी चीज़ की स्टडी करें, ऐसी ब्रांच सेल बायोलॉजी या साइटोलॉजी कहलाती है, ठीक है। बायो की ऐसी कोई भी ब्रांच, ऐसी ब्रांच जिसमें हम सेल के हवाले से स्टडी करें, वो सेल बायोलॉजी या साइटोलॉजी कहलाती है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ था जी, सेल थ्योरी आई थी। सेल थ्योरी क्या है? सेल थ्योरी के कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को पता होनी चाहिए। सेल थ्योरी हमसे क्या कहती है कि जितने भी जानदार हैं वो एक या एक से ज़्यादा सेल से बने, ठीक है। जो एक सेल से बने होते हैं उन्हें हम कहते हैं यूनिसेल्यूलर, ठीक है। यूनी मतलब वन, तो जो एक सेल से जानदार बने होते हैं उन्हें हम कहते हैं यूनिसेल्यूलर, और जो एक से ज़्यादा सेल से बने होते हैं उन्हें हम कहते हैं मल्टी सेल्यूलर, ठीक है। यूनी से अब आप लोग सोचेंगे कि यूनिसेल्यूलर कोई कैसे हो सकता है, होते हैं यूनिसेल्यूलर बहुत सारे होते हैं जो माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिन्हें हम इंसानी आंख से देख नहीं सकते, जिन्हें हमें माइक्रोस्कोप से देखने की ज़रूरत होती है, वो क्या होते हैं, यूनिसेल्यूलर होते हैं, ठीक है। यूनिसेल्यूलर, यूनी मतलब वन, ठीक है। फिर एक टाइप आती है मल्टी सेल्यूलर। मल्टी मतलब जिनमें एक से ज़्यादा सेल हैं, जैसे हम इंसान, हम बहुत सारे सेल्स से बने, हम में बहुत सारे सेल्स शामिल हैं, ठीक है। तो यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर, वैसे ये डिटेल आगे आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आएगी जैसे जैसे हम नेक्स्ट टॉपिक्स की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। तो सेल थ्योरी में हमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें पता चलती हैं कि तमाम जानदार जो हैं वो एक या एक से ज़्यादा सेल्स से मिलकर बने हैं। जैसे कि हमारे हेयर, अगर हम एक अपना बाल ले लें तो उसमें इतने सारे सेल होते हैं, बहुत सारे सेल मिलके एक बाल बनाते हैं, एक नाखून बनाते हैं। स्केल्स यानी कि खा, खाल, जैसे मछली के स्केल्स नहीं होते ऊपर जो उनके छोटे छोटे से वो होते हैं जो उखाड़ कर निकाले जाते हैं, और हॉर्न, सींग वगैरह, ये सारी एग्जाम्पल्स दी गई हैं कि सेल्स मिलकर चीज़ें कंप्लीट करते हैं, ठीक है। जैसे बहुत सारे सेल्स मिलकर एक बाल बनाएंगे, बहुत सारे सेल्स मिलकर एक नाखून बनाएंगे, बिल्कुल ऐसे, ठीक है। फिर उसके बाद cell is the structural and functional unit of life. बेशक सेल हमारी बॉडी का, हमारी लाइफ का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है। इसकी एक्सप्लेनेशन मैं आपको दे चुकी हूँ, क्योंकि सेल ही हमारी बॉडी का स्ट्रक्चर कंप्लीट करता है। हर चीज़ हमारी सेल से बनी है, हमारी हड्डियाँ सेल से बनी है, हमारे बाल सेल से बने हैं, हमारे नाखून सेल से बने, हमारे, हमारा ब्लड, हमारा खून सेल से बने, हर चीज़ हमारी सेल से बनी है। क्यों? क्योंकि हर चीज़ स्टार्ट ही सेल से हो रही है, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद all cells come from parent cell. अच्छा, अब जो ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स बनते जा रहे हैं, जो हमारे अभी सेल है वही तो मरने तक के हमारे नहीं रहेंगे ना, और सेल्स हमारी बॉडी में बनते जाते हैं, तो वो कैसे बनते हैं? जो हमारी बॉडी में पहले से सेल्स होते हैं उन्हीं से वो बनते हैं। और उसका भी प्रोसेस आप लोगों ने पढ़ा होगा, सेल्स डिवाइड होते हैं, माइटोसिस, मियोसिस, सब कुछ आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। अगर नहीं भी पढ़ा तो अभी आप लोगों ने सिर्फ इतना जान लेना है कि कोई भी सेल डिवाइड होता है और उसके डिवीजन से जो है न्यू सेल्स बनते हैं, ठीक है। तो जो प्री एग्जिस्टिंग मतलब जो पहले से हमारी बॉडी में सेल्स थे उनसे न्यू सेल्स बनते हैं। Cell contains the hereditary information, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। क्या कि सेल के अंदर हमारी हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन होती है। हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन का क्या मतलब है? जैसे अगर बाप की आंखें ब्लू हैं, बेटे की आंखें ब्लू हैं, तो ये क्या हुआ, उसे विरासत में आंखें मिली। हम कहते नहीं है कि अगर कोई बहुत ज़्यादा अच्छा है तो उसे विरासत में अच्छाई मिली है। तो मतलब जो हमारी करेक्टरिस्टिक्स होती है ना, चाहे वो हमारी हाइट हो, चाहे वो हमारा कलर हो, चाहे वो हमारा आइज़ कलर हो, चाहे वो हमारी खूबियाँ हो, हमारी अच्छाइयाँ हों, हमारी बुरी आदतें हों, जो भी हों, हम क्या कहते हैं, हमें विरासत में मिली है। तो जो चीज़ें विरासत में आती है ना वो हेरिडिटरी करेक्टर्स कहलाते हैं। तो हेरिडिटरी इन्फॉर्मेशन सारी की सारी सेल में होती है। कैसे, ये भी आप लोग पढ़ोगे। हमारे सेल के अंदर डी क्रोमोसोम्स होते हैं, क्रोमोसोम्स के अंदर डीएनए होते हैं और डीएनए के अंदर तमाम हेरिडिटरी इन्फॉर्मेशन होती है। तो सेल ही वो चीज़ है जिसके अंदर हमारी तमाम की तमाम हेरिडिटरी इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, जो पेरेंट सेल से डॉटर सेल्स में यानी कि उसके बच्चों में आती है, ठीक है। उसके बाद most of the diseases are caused by multi functioning of cells. अच्छा, अगर एक सेल का काम है कि उसने एक काम करना है लेकिन वो एक से ज़्यादा काम करना शुरू हो जाए, मल्टी यानी कि एक से ज़्यादा, sorry malfunctioning, malfunctioning, sorry मेरे पढ़ने में मसला हो गया, मेल फंक्शनिंग मतलब गलत काम करना शुरू हो जाए, उसका काम कुछ और है वो कुछ और करना शुरू हो जाए, तब क्या होता है, डिजीजेस भी हो जाती हैं। तो जिस तरीके से सेल हमारे लिए इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बिल्कुल उसी तरीके से अगर उसके काम में थोड़ी बहुत भी गड़बड़ हो गई तो हम बीमारियां भी हमें हो सकती हैं, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी सेल थ्योरी के बारे में जो आपके सिलेबस में इंक्लूड नहीं है, लेकिन क्योंकि हम एक न्यू पूरा कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं तो मेरी कोशिश यही होती है कि जितना ज़्यादा हो सके बच्चों की बेसिक्स स्ट्रॉन्ग हो। तो क्योंकि हम लोग सेल का चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, आगे पूरे चैप्टर में सेल की ही तमाम चीज़ें भरी पड़ी हैं, तो मैंने सोचा कि आप लोग को सेल पता होना चाहिए कि सेल क्या है। सेल की थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको देने की कोशिश की है, फिर उसके बाद सेल थ्योरी की थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है और ये बताया है कि सेल बायो की जिस ब्रांच में पढ़ा जाता है उसे सेल बायोलॉजी या साइटोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। अब सेल बायोलॉजी या साइटोलॉजी में देखें आ गया ना आगे पूरा का पूरा टॉपिक ही सेल बायोलॉजी के रिलेटेड है, तो अच्छा हुआ ना मैंने इसको इंट्रोडक्शन दे दिया। सेल बायोलॉजी क्या है, बायो की ऐसी ब्रांच जिसमें सेल के बारे में स्टडी की जाए वो सेल बायोलॉजी होती है, ठीक है। अब सेल बायोलॉजी के में कौन कौन सी टेक्निक्स यूज़ होती हैं सेल बायोलॉजी को अच्छे तरीके से पढ़ने के लिए।
To study cell, many techniques are used to examine various components of the cells. Components क्या होते हैं? पार्ट्स। ठीक है, सेल को अच्छे तरीके से पढ़ने के लिए बहुत सारी टेक्निक्स इस्तेमाल की जाती हैं ताकि एग्जामिन यानी कि जज किए जाएं सेल्स के डिफरेंट पार्ट्स। ठीक है, सेल्स के डिफरेंट पार्ट्स को और ज़्यादा अच्छे तरीके से जाना जाए और ज़्यादा अच्छे तरीके से उसकी इंफॉर्मेशन निकाली जाए, इसके लिए मुख्तलिफ टेक्निक्स इस्तेमाल की जाती हैं। क्योंकि सेल क्या है, सेल इतना छोटा सा जो हमें नज़र भी नहीं आता अपनी आँख से, है ना। अब क्या हम अपना बाल निकाल कर उसमें से एक एक सेल अलहदा कर सकते हैं? नहीं कर सकते ना। ये चीज़ें हमें माइक्रोस्कोप से देखने को देखने मिलती है। ठीक है, तो माइक्रोस्कोप भी क्या हो जाएगा, एक तरह से एक टेक्निक ही है ना भाई, हम उसकी मदद से सेल को देख रहे हैं, है ना। तो चलें हम देखते हैं आगे क्या कहते हैं, and their functions in detail. ठीक है, सेल के पार्ट्स और सेल के फंक्शंस को अच्छे तरीके से परखने के लिए, जानने के लिए हम क्या करते हैं, डिफरेंट टेक्निक्स यूज़ करते हैं, डिफरेंट तरीके यूज़ करते हैं। ठीक है, these techniques are cell fractionation and centrifugation, differential staining, microdissection, tissue culture, chromatography, electrophoresis etcetera. अब इधर उन टेक्निक्स के चंद नाम दे दिए गए हैं। ठीक है, ये नाम मैंने अभी आप लोगों को एक्सप्लेन क्यों नहीं किया, क्योंकि एक एक करके सारे नाम आगे बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किए गए हैं। तो चलें हम देखते हैं एक एक करके कौन सी चीज़ क्या है। सबसे पहले हमारे पास cell fractionation and centrifugation. Okay, so fractionation क्या है? फ्रैक्शनेशन मैथ्स में आप लोगों ने पढ़ा होगा फ्रैक्शंस। फ्रैक्शंस का मतलब अगर किसी बच्चे को पता हो तो फ्रैक्शन का मतलब होता है पार्ट्स। ठीक है, पहली टेक्निक क्या है सेल को अच्छे तरीके से पढ़ने की, कि हम सेल के क्या करें, पार्ट्स कर दें, हिस्से हिस्सों में उसको डिवाइड कर दें। ठीक है, और centrifugation क्या है, अभी हम टॉपिक पढ़ रहे हैं, अच्छे से पता चल जाएगा। देखते हैं, it is a procedure to separate cell components into parts and fractions without altering their shape and function. ठीक है, सेल फ्रैक्शनेशन और centrifugation एक ऐसा प्रोसीजर है। देखिए, पहले ये बात मैं आप लोगों को एक और चीज़ यहाँ पर क्लियर कर दूं कि चाहूँ तो मैं भी ट्यूशन वालों या कोचिंग वालों की तरह आऊँ, ऊपर यहाँ पर बोर्ड के ऊपर एक टॉपिक का नाम लिखूँ, सेल फ्रैक्शनेशन एंड centrifugation, और ये पूरा टॉपिक एक कहानी की तरह सुनाकर चली जाऊँ। ठीक है, उस तरीके से कहानी तो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाती है उस वक्त, लेकिन जब बाद में बुक खोल कर देखो तो उसमें लाइंस इतनी डिटेल्स में लिखी हुई होती हैं कि फिर कुछ समझ ही, ये याद ही नहीं हो पा रहा होता है। लेकिन मेरा, मैं यहाँ पर एक एक लाइन रीड कर कर याद इसीलिए, एक एक लाइन रीड कर कर इसीलिए समझाना चाह रही हूँ ताकि कहानी के बजाय आप लोगों को जो याद करना है वो समझ में आए। ठीक है, अब पहली चीज़ ये, और दूसरी चीज़ ये, अगर कल को आप लोग किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो तो आप लोगों के जो टेस्ट होते हैं वो आते हैं एम सी क्यूज़ बेस्ड। ठीक है, तो एम सी क्यूज़ बेस्ड कहाँ से आते हैं, बुक्स, बुक रीडिंग स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, बुक से एम सी क्यूज़ सारे बनते हैं। ठीक है, तो जितनी ज़्यादा आप लोग की बुक रीडिंग स्ट्रॉन्ग होगी उतना ज़्यादा आप लोग को हमेशा हेल्प रहेगी। ठीक है, तो आप लोगों ने कोशिश क्या करना है, आप लोगों ने अपनी बुक रीडिंग स्ट्रॉन्ग करनी है ज़्यादा से ज़्यादा। कहानियाँ सुनकर टॉपिक तो समझ में आ जाता है कि हाँ इस टॉपिक में होता क्या है, लेकिन फिर ये आप लोगों को बैठकर लाइंस पढ़कर दोबारा याद करना पड़ता है हाँ टीचर ने ये बताया था, ये बताया था, ये बताया था, अच्छा ये कहानी थी, अच्छा ये ये लिखा हुआ है। नहीं, मैं आप लोगों को डायरेक्टली यही समझा रही हूँ, ठीक है। तो अगर इस तरीके से कोई भी मसला हो तो आप लोग साथ ही बता दीजिएगा, नेक्स्ट टॉपिक हम लोग ऐसे नहीं करेंगे, ठीक है। अच्छा चलें आगे देखते हैं। इट इज़ अ प्रोसीजर, ये एक ऐसा तरीका है जिसमें हम लोग सेल के पार्ट्स को, सेल के कंपोनेंट्स का क्या मतलब मैंने बताया था, सेल के पार्ट, सेल के हिस्से, सेल जिन जिन चीज़ों से बने हैं उन हिस्सों को हम लोग टुकड़ों में तकसीम कर देते हैं। फ्रैक्शंस का असल मतलब है टुकड़े, ठीक है। हम लोग उनको पार्ट्स और टुकड़ों में तकसीम कर देते हैं without altering their shape and function, ठीक है। ये तो समझ में आ गया कि हम सेल को तोड़ रहे हैं, है ना, लेकिन आगे शर्त क्या दी गई है, without altering their shape and function. Altering का क्या मतलब है, A L T E R I N G. Altering का मतलब है चेंज कर देना किसी चीज़ को, ठीक है। हम लोग उसको पार्ट्स में तकसीम कर रहे हैं लेकिन इस तरीके से कर रहे हैं कि उसका शेप, सेल की शेप, असल जो उसकी शेप है वो, या उसके किसी भी हिस्से का फंक्शन चेंज नहीं होना चाहिए। विदाउट ऑल्टरिंग आप लोग समझ लें changing, without changing their shape and function, ठीक है। उसका शेप और उसके फंक्शन बरकरार रहनी चाहिए, हमने इस तरीके से उसे पार्ट्स में डिवाइड करना है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, फॉर दिस पर्पस, इस मकसद के लिए firstly the cell is homogenized. Homogenized का क्या मतलब है, ग्राइंड, ठीक है। इस काम के लिए मतलब सेल को पार्ट्स में और फ्रैक्शंस में डिवाइड करने के लिए, शेप और फंक्शन को चेंज किए बगैर डिवाइड करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें सबसे पहले सेल को ग्राइंड करना पड़ता है। होमोजेनाइज का मतलब ग्राइंड करना, ठीक है। उसे ग्राइंड करना पड़ता है एक सूटेबल मीडियम में। सूटेबल मीडियम का क्या मतलब है, अब मीडियम क्या है, मीडियम मतलब जैसे अगर आप लोग समझें कि मैंने छोटे से मैं एक एग्जांपल देती हूँ, मैंने पानी में नमक घुलाया है, ठीक है। तो भाई पानी क्या है, पानी उसका मीडियम है जिसमें मैंने उस नमक को घुलाया। यहाँ पर ये एग्जांपल देने का मकसद ही यही है कि आप लोगों को ज़्यादा क्लियरली बिल्कुल सेम सेम बात लगे कि अगर मैं पानी में नमक घुला रही हूँ ना, या अगर मैं चीनी घुला रही हूँ चाय बनाने के लिए, तो चाय बनाने के लिए क्या मेन चीज़ क्या है, चाय पत्ती है, है ना। चाय पत्ती मेन चीज़ है, लेकिन चाय, चाय पत्ती के साथ चाय पत्ती मैं डाल किस चीज़ में रही हूँ, पानी में डाल रही हूँ। तो मेरा मीडियम क्या है, मेरा मीडियम है पानी। तो मतलब कोई काम जिस चीज़ में रख कर किया जा रहा होता है वो चीज़ उसका मीडियम होती है, ठीक है। अब हमें उस सेल को ग्राइंड करना है, लेकिन हम सेल को ऐसे ही नहीं किसी भी बर्तन में डालकर ग्राइंड कर देंगे, नहीं ना। सेल, अ, वो हमें नज़र भी नहीं आता वो तो, है ना। तो हमें सेल को ग्राइंड करने के लिए पहले सेल को एक मखसूस सूटेबल, जहाँ पर ग्राइंड करने में उसे आसानी हो, सूटेबल मतलब जहाँ पर हमें आसानी हो उसे ग्राइंड करने में, जहाँ पर हमें कोई उस सेल को नुकसान ना पहुँचे, हमें एक ऐसे मीडियम में उसे रखना पड़ेगा ग्राइंड करने के लिए, ठीक है। एक सूटेबल चीज़ में हमें उसे डालना पड़ेगा। और उस मीडियम के बारे में क्या कहा गया है कि उस मीडियम की पीएच करेक्ट होनी चाहिए, ठीक है, कि कितना एसिडिक हो, कितना बेसिक हो।
पीएच हमें क्या बताती है? पीएच हमें बताती है कि कोई चीज़ कितनी ज़्यादा एसिडिक है और कोई चीज़ कितनी ज़्यादा बेसिक है, ठीक है। तो हमें उस मीडियम की पीएच करेक्ट रखनी है, हमें उस मीडियम की कंपोजिशन, आयोनिक कंपोजिशन करेक्ट रखनी है। आयोनिक कंपोजिशन का क्या मतलब है? आयोनिक कंपोजिशन का मतलब है कि जब कोई चीज़ टूटती है तो वो आयंस में टूटती है। आयंस क्या होते हैं? आयंस होते हैं, जैसे समझ लें, मैं एक छोटी सी एग्जाम्पल आप लोगों को दूँ, NaCl, ठीक है। NaCl कहा जाता है, घर में जो नमक होता है ना, सॉल्ट होता है, उसे NaCl कहा जाता है। लेकिन जब मैं NaCl को अगर मैं ग्राइंड करूँ, इसे अगर मैं तोड़ने की कोशिश करूँ ना हिस्सों में, तो ये Na अलग हो जाएगा और Cl अलग हो जाएगा, यानी कि सोडियम और क्लोरीन अलग हो जाएगा। सोडियम पॉजिटिव होता है, क्लोरीन नेगेटिव होता है। ये जो प्लस और माइनस चार्ज आ जाता है ना, ये होते हैं हमारे पास आयंस, ठीक है। तो हमें एक ऐसा मीडियम चाहिए जिसकी पीएच तो करेक्ट हो ही हो, साथ में हमें उसकी आयोनिक कंपोजिशन का भी ख्याल रखना है कि वो जो टूट रहा है ना प्लस और माइनस में, वो चीज़ बिल्कुल सही हो, ठीक है, उसके चार्जेस बिल्कुल सही हो, वो आयोनिक कंपोजिशन उसकी हमें चेक करनी है कि आयोनिक कंपोजिशन सही है या नहीं है, और साथ साथ हमें उस मीडियम का टेम्परेचर भी मेंटेन रखना होगा, ठीक है। इन सारी चीज़ों का ख्याल रखते हुए हमें एक मीडियम तैयार करना है। देखिए सबसे पहले हमें क्या कहना है कि सेल फ्रैक्शनेशन और सेल centrifugation के लिए हमें क्या करना है, अपने सेल को पार्ट्स में डिवाइड करना है और इस तरीके से डिवाइड करना है कि उसकी शेप और उसका फंक्शन चेंज ना हो, ठीक है। अब ये काम करने के लिए हमें क्या करना है, सेल को ग्राइंड करना है। अब सेल को हम ऐसे ही ग्राइंड नहीं कर सकते, सेल को ग्राइंड करने के लिए हमें क्या चाहिए, एक ख़ास मीडियम चाहिए। मीडियम क्या है, जिसके अंदर हम किसी भी चीज़ को सेफली अपना काम परफॉर्म कर सकें, ठीक है। तो हमें मीडियम कोई भी ऐसी चीज़ चाहिए कि उस मीडियम की हम तीन चार चीज़ों का ख्याल रखें। वो चीज़ें क्या हैं कि उस मीडियम की हम उस मीडियम की हम पीएच का ख्याल रखें, उस मीडियम की हम पीएच के साथ साथ उस मीडियम की आयोनिक कंपोजिशन का ख्याल रखें, आयोनिक कंपोजिशन के साथ साथ टेम्परेचर का भी ख्याल रखें, ठीक है। मीडियम की हमने ये तमाम चीज़ों का ख्याल रखना है, ठीक है। ये जो प्रोसेस है कि एक मखसूस मीडियम हम लोग पीएच, आयोनिक कंपोजिशन और टेम्परेचर को चेक करते हुए एक मखसूस मीडियम तैयार करते हैं और फिर उस मीडियम के अंदर सेल को ग्राइंड करते हैं और फिर उसे टुकड़ों में तकसीम करते हैं। तो ये जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस कहलाता है होमोजेनाइजेशन। होमोजेनाइज का क्या मतलब था, ग्राइंड करना, और होमोजेनाइजेशन क्या है, ग्राइंडिंग, ठीक है। होमोजेनाइजेशन, होमोजेनाइजेशन में क्या होता है, एक मखसूस मीडियम का सारा ख्याल रखते हुए एक मीडियम तैयार किया जाता है और उसमें सेल को ग्राइंड किया जाता है, ऐसा प्रोसेस कहलाता है होमोजेनाइजेशन, ठीक है। होमोजेनाइजेशन में आगे क्या कहा जा रहा है, which is usually, which is usually done by a food mixer, ठीक है। होमोजेनाइजेशन नॉर्मली कैसे की जाती है, एक फूड मिक्सचर, फूड मिक्सर में की जाती है, जैसे मिक्सर मशीन होती है वैसे फूड मिक्सचर में, अ, मिक्सर में की जाती है। अच्छा, फिर उसके बाद the homogenate is poured in a test tube ठीक है? हम लोगों ने फ़ूड मिक्सर लिया फ़ूड मिक्सर में मीडियम डाला मीडियम में सेल डाला मीडियम में टेम्परेचर का आयोनिक कंपोजिशन का पीएच का ख्याल रखते हुए मीडियम तैयार किया था मीडियम में सेल डाला सेल डालकर उसे ग्राइंड कर लिया ग्राइंड कर लिया होमोजेनाइजेशन कंप्लीट हो गई। अब होमोजेनाइजेशन कंप्लीट करने के बाद हमारे पास जो भी चीज़ बनी थी ग्राइंड करने के बाद जो भी वो चीज़ बची थी, वो क्या था हमारे पास, वो कहलाएगा होमोजिनेट ठीक है? ग्राइंड करने के बाद जो कुछ भी बना है ना वो क्या कहलाएगा? होमोजिनेट कहलाएगा। क्यों होमोजिनेट कहलाएगा? क्योंकि वो होमोजेनाइजेशन से बना है, सिंपल, ठीक है? तो अब वो जो होमोजिनेट होगा, हमने उस होमोजिनेट को क्या करना है? एक टेस्ट ट्यूब में डालना है, ठीक है? इस तरह की दिखती है टेस्ट ट्यूब, ठीक है? हमने होमोजिनेट को किसमें डालना है? टेस्ट ट्यूब में डालना है। The tube is then kept in a centrifuge machine. फिर हमने उस ट्यूब के साथ क्या करना है? हमने उस ट्यूब को इस सेंट्रीफ्यूज मशीन में रख देना है, ठीक है? हमने क्या किया? मीडियम तैयार किया, मीडियम में सेल डाला, उस फिर उसको हम लोगों ने फ़ूड मिक्सर में ग्राइंड कर लिया। ग्राइंड कर लिया तो होमोजेनाइजेशन के प्रोसेस के थ्रू हमें क्या मिला? होमोजिनेट मिला। ठीक है, फिर उस होमोजिनेट को सारा का सारा हमने टेस्ट ट्यूब में निकाल लिया और उस टेस्ट ट्यूब को हमने इस सेंट्रीफ्यूज मशीन में डाल दिया। ठीक है, अच्छा जी, फिर उस सेंट्रीफ्यूज मशीन का एक टाइम हम लोगों ने फिक्स करना है और एक स्पीड हम लोगों ने फिक्स करनी है। ठीक है, एक इस प्रोसेस की एक मखसूस, इस प्रोसेस का एक मखसूस टाइम होता है कि हमने सिर्फ इतने टाइम तक के लिए इस मशीन में रखना है और इतनी स्पीड पर इस मशीन में रखना है। ठीक है, हमने इस मशीन की टाइम और स्पीड दोनों चीज़ें फिक्स की। फिर उसके बाद the faster the rotation of the centrifuge made the smaller particles well sedimented. Okay, so अब आप लोग मुझे ये बताएँ कि सेडिमेंटेड का क्या मतलब है। सेडिमेंट का मतलब है कि जैसे पानी में कोई चीज़ नीचे जाकर बैठ जाए, नीचे जाकर जम जाए, ठीक है। जैसे पानी के अंदर मैंने क्या किया, सपोज पानी के अंदर मैंने छोटे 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 स्टील के ज़र्रात डाल दिए, बिल्कुल बारीक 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 बारीक, जो भारी थे पानी से, तो वो क्या होंगे। या अगर आप लोग ये भी छोड़ें, छोटे से एग्जाम्पल ले लें, अगर चीनी मैंने बहुत ज़्यादा घुला दी किसी पानी में, बहुत ज़्यादा मिक्स कर दी, इतनी कि वो घुल नहीं पाई उस पानी में, तो क्या होता है, नीचे जाके जम जाती है ना। तो जो चीज़ पानी में नीचे जाके जम जाती है वो सेडिमेंट कहलाती है, मतलब वो नीचे जाके जम गई है, वो सेडिमेंट हो गई है, वो चीज़ अब सेडिमेंटेड है, ठीक है। तो सेडिमेंट का मतलब समझ आया। अब देखिए क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि जितनी ज़्यादा रोटेशन तेज़ होगी, सेंट्रीफ्यूज मशीन क्या है, सेंट्रीफ्यूज मशीन में हम जो ये टेस्ट ट्यूब में अपना होमोजेनेट डाल रहे हैं वो असल में घूमेगी, गोल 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 घूमेगी। सेंट्रीफ्यूज कह ही इसीलिए रहे हैं। फिजिक्स में आप लोगों ने पढ़ा होगा centripetal force, centri, centri word से ही पता चलता है सेंटर, यानी कि जो चीज़ गोल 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 घूमे। तो सेंट्रीफ्यूज मशीन में देखिए ये गोल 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 हमारा टेस्ट ट्यूब घूमेगा, ठीक है।
तो इससे क्या होगा, जितनी ज़्यादा तेज़ हम लोग उस रोटेशन को रखेंगे, रोटेशन क्या है, गोल गोल घूमना, जितना ज़्यादा स्पीड हम इस सेंट्रीफ्यूज मशीन की रखेंगे उतना ज़्यादा तेज़ वो रोटेट होगी, ठीक है ना। और जितनी ज़्यादा तेज़ वो रोटेट होगी उतना ज़्यादा हमारे पार्टिकल्स छोटे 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 टुकड़ों में तकसीम होंगे, और जितना ज़्यादा वो छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम होंगे उतना ज़्यादा वो सेडिमेंट होंगे, यानी कि नीचे जमना शुरू हो जाएंगे, ठीक है, clear. A series of increasing speeds can be used. Series का मतलब लाइन से बहुत सारी, ठीक है। हम एक दफ़े स्पीड बढ़ा दें, फिर हम दूसरी दफ़े स्पीड बढ़ा दें, फिर हम तीसरी दफ़े स्पीड बढ़ा दें, हम लाइन से स्पीड बढ़ाते जाएं। तो हम ऐसा भी कर सकते हैं कि हम स्पीड बढ़ाते ही चले जाएं और उससे क्या होगा, is use for the separation of chemical components, ठीक है। हम जितनी ज़्यादा स्पीड बढ़ाएंगे स्मॉलर कंपोनेंट्स उतने ज़्यादा सेपरेट होते जाएंगे। सेल खुद इतना छोटा है कि हमें माइक्रोस्कोप से देखना पड़ता है, तो सोचेंगे सेल के पार्ट्स मज़ीद कितने छोटे होंगे। सेल में क्रोमोसोम है, सेल में न्यूक्लियस है, सेल में माइटोकॉन्ड्रिया है, सेल में राइबोसोम है, सेल में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, सेल में कितना कुछ भरा पड़ा है जो हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे एक एक करके, सब कुछ पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो इतनी ज़्यादा चीज़ें भरी पड़ी हैं, कुछ चीज़ें इनमें बड़ी हैं और कुछ चीज़ें इनमें हद से भी ज़्यादा छोटी हैं। तो जो चीज़ जितनी ज़्यादा बड़ी है ना वो उतनी पहले साइड पे हो जाएगी, है ना, वो उतनी जल्दी टूट के उतनी जल्दी साइड पे हो जाएगी। और जो चीज़ उसे मतलब तोड़ने में मुश्किल नहीं होगी, है ना। और जो चीज़ जितनी ज़्यादा बारीक होगी उसे तोड़ना उतना ज़्यादा मुश्किल होगा। तो क्या कह रहे हैं, इसका हल क्या है कि हम जितनी ज़्यादा बार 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 स्पीड बढ़ाते जाएंगे centrifuge मशीन की, उतना ज़्यादा हम हमारा सेल उसके स्मॉलर स्मॉलर सबसे छोटे छोटे एक एक कंपोनेंट सेपरेट होते जाएंगे, ठीक है, उसका एक एक कंपोनेंट सेपरेट होता जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा आफ्टर ईच स्पीड, अब आप लोग इमेजिन करें कि हमने एक दफ़ा ट्यूब रखने के बाद centrifuge मशीन में हमने एक दफ़ा स्पीड बढ़ाई, ठीक है, हमने एक दफ़ा स्पीड बढ़ाई तो क्या होगा, जब हम एक दफ़ा रोकेंगे ना, एक दफ़ा पैलेट यानी कि तय जम जाएगी टेस्ट ट्यूब के बॉटम में, यानी कि टेस्ट ट्यूब के नीचे वाली, ठीक है ना। एक बार हम लोगों ने स्पीड बढ़ाई और जब हम लोगों ने मशीन मशीन रुकी तो क्या हुआ, एक तय जम गई नीचे, सही है, तय जम गई, यानी कि जो जो हिस्से अलहदा हो गए ना सेल में से, वो हिस्से नीचे जमना शुरू हो गए, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ, ये देखो, अगर आप लोग इस वाली पिक्चर को एक दफ़ा देखें तो ये क्या है? सुपरनेटेंट। जो ऊपर चीज़ें हैं, जो ऊपर बाकी हैं, वो क्या है? सुपरनेटेंट। और जो बीच में है ये क्या है? जेल मीडियम, यानी कि यहाँ पर हमारी आ, हमारा असल चीज़ है जो हम लोगों ने डाली थी। और जो नीचे तय जम गई है इसे हम क्या कह रहे हैं? या सेडिमेंट या पैलेट, ठीक है ना? ठीक है, तो क्या हुआ, एक दफ़ा हम लोगों ने मशीन की स्पीड बढ़ाई, जो चीज़ें अलहदा होनी थी वो टूट कर सेल में से नीचे जम गई, वो हमारा पैलेट था, वो हमें मिल गया, ठीक है। फिर क्या हुआ, फिर भी सब कुछ सेपरेट नहीं हुआ, ऊपर सुपरनेटेंट बाकी है। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, ऊपर जो सुपरनेटेंट होगा ना उसे फिर हम लोग दूसरी टेस्ट ट्यूब में निकालेंगे, ठीक है। The supernatant fluid above the pellet, pellet के ऊपर जितना भी फ्लूइड होगा हमारा, जितना भी लिक्विड पैलेट के ऊपर होगा, यानी कि जो चीज़ नीचे जम गई थी, जो सेडिमेंट हमारे पास नीचे था, जो चीज़ हमें मिलनी थी वो मिल गई, उसके जो तय नीचे जम गई थी उस तय के बाद ऊपर जितना भी फ्लूइड होगा वो फ्लूइड हम लोग क्या करेंगे, is taken into another empty test tube, वो दूसरी खाली टेस्ट ट्यूब में निकाल लेंगे। Then supernatant fluid above the pellet, अच्छा फिर उसके बाद क्या करेंगे, उसे हम एंड रीसेंट्रीफ्यूज्ड, री का मतलब, री का मतलब होता है दोबारा, ठीक है, और उसे फिर हम लोग क्या करेंगे, दोबारा से सेंट्रीफ्यूज करेंगे, सही है, दोबारा से मशीन में डाल के घुमाएंगे। The series of different cell organelles are obtained in different test tubes. इस तरीके से सीरीज यानी कि लाइन से बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स हम लोग अलहदा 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 टेस्ट ट्यूब्स में निकालते जाएंगे, बार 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 उनको सेंट्रीफ्यूज करते रहेंगे। This is known as differential centrifugation. ये चीज़ कहलाती है डिफरेंशियल centrifugation. डिफरेंशियल का मतलब अलग अलग centrifugation, यानी कि बार बार हमने सेंट्रीफ्यूज किया है, ठीक है। The detailed structure and function of these isolated cell organelles are studied under microscope. ठीक है, अब आइसोलेटेड सेल ऑर्गेनल्स का मतलब सेल के ऑर्गेनल्स, सेल के पार्ट्स, सेल की चीज़ें अंदर वाली जो आइसोलेट हो गई हैं, जो अलहदा हो गई हैं, जो अलग होके हमें मिली हैं, उनके स्ट्रक्चर और फंक्शन को हम डिटेल में किस तरीके से पढ़ते हैं, किसी माइक्रोस्कोप के अंडर पढ़ते हैं कि कौन, कि ये पार्ट जो सेपरेट हुआ है ये कौन सा पार्ट है, इसका क्या काम है, फिर ये कौन सा पार्ट है, इसका क्या काम है, ये सब कुछ जाहिर है हमें फिर माइक्रोस्कोप से ही पता चलता है, माइक्रोस्कोप के ही अंडर ऑब्जर्व करने से पता चलता है कि कौन सा पार्ट कौन सा है, ठीक है। तो सेल fractionation एंड centrifugation उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ में आई हो। हम लोग एक दफ़ा दोबारा से इसे रिवाइज कर लेते हैं कहानी के तौर पर, ठीक है। तो चलें देखते हैं ये क्या है।
सेल फ्रैक्शनेशन और centrifugation क्या था? कोई भी सेल है, ठीक है, सेल के अंदर अभी आप लोग आगे चैप्टर में देखेंगे एक सेल होगा तो उसके अंदर न्यूक्लियस होगा, उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होगा, उसके अंदर राइबोसोम्स होंगे, उसके अंदर गोल्जाई बॉडीज होंगी, उसके अंदर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होगा, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होंगी। सेल के अंदर वाली सारी चीज़ें कहलाती हैं उसके ऑर्गेनल्स, ठीक है। हमने क्या करना है, हमने सेल को स्टडी करना है। सेल को स्टडी करने की टेक्निक है, मेथड है सेल फ्रैक्शनेशन एंड centrifugation. इस मेथड में हम सेल को कैसे स्टडी कर रहे हैं? इस मेथड में सेल को स्टडी करने के लिए हम सेल को उसके डिफरेंट पार्ट्स में, फ्रैक्शंस में तोड़ रहे हैं, ठीक है। तो पार्ट्स में या फ्रैक्शंस में तोड़ने से क्या हो रहा है, हमें उसके ऑर्गेनल्स अलहदा अलहदा मिल रहे हैं। क्योंकि हम लोग पार्ट्स में या फ्रैक्शंस में इस तरीके से तोड़ रहे हैं कि ना उसकी शेप चेंज हो और ना उसका फंक्शन चेंज हो, यानी कि इस बात का दूसरा मतलब क्या हुआ कि उसके ऑर्गेनल्स सलामत रहें। हमने सेल को जब भी हम तोड़ेंगे तो हमें सेल के हिस्से ही मिलेंगे ना, तो सेल के अंदर वाली चीज़ें क्या हैं, ऑर्गेनल्स हैं, ठीक है। जब ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो हमें जितने भी पार्ट्स इसके मिलते हैं, जितने भी ऑर्गेनल्स हमें इसके मिलते हैं, न्यूक्लियस अलग मिलता है और क्या कहते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अलग मिलता है, माइटोकॉन्ड्रिया अलग मिलता है। तो इन तमाम ऑर्गेनल्स को हम लोग माइक्रोस्कोप के अंदर रख के ऑब्जर्व करते हैं कि कौन सी चीज़ क्या है, ठीक है। यहाँ तक के तो सारी बातें समझ में आती हैं। अब इस प्रोसेस में बेसिकली होता क्या है, सेल फ्रैक्शनेशन में क्या होता है, हम पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। पार्ट्स में डिवाइड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले सबसे पहले हम लोग ये वाला हिस्सा काम करते हैं, ठीक है। फ्रैक्शनेशन में हम लोगों ने क्या काम किया, हम लोगों ने सेल लिया, सेल को हम लोगों ने एक मीडियम में लिया, ठीक है। समझ लें यहाँ पे कोई भी फ्लूइड है, ठीक है ना, ये वो मीडियम था जिसमें हम लोगों ने सेल को लिया, ठीक है। इस मीडियम में हमारा ये जो सेल है, हमने इस मीडियम का ख्याल रखना है। इस मीडियम की तीन चार चीज़ों का हमने ख्याल रखना है, क्योंकि हम ऐसे ही किसी भी नलके के पानी में डाल के नहीं इसको मिक्सर में घुमा सकते, हमें मखसूस चीज़ चाहिए, ठीक है। तो वो मीडियम क्या होना चाहिए, उस मीडियम की पीएच चेक करनी है, उस मीडियम की आयोनिक कंपोजिशन चेक करनी है, उस मीडियम का टेम्परेचर चेक करना है, ठीक है। ये कुछ मखसूस होती हैं, उन चीज़ों का ख्याल रखते हुए हमने मीडियम तैयार करना है। उस मीडियम में उस सेल को डालकर इस चीज़ को हमने मिक्सर में डालना है, कोई भी खाने पकाने वाला जो मिक्सर होता है उसमें डालकर हमने इसे घुमा लेना है अच्छे से, ठीक है। इससे क्या हो गया, हमारे पार्ट्स हमें मिल जाएंगे, ठीक है। मिक्सर में कोई भी चीज़ घुमाने से हमें पार्ट्स मिलते हैं ना, बिल्कुल वही होगा।
जब हमें ये चीज़ क्या कहलाएगी, ये जो कुछ भी हमें यहाँ पर मिलेगा मिक्सर घुमाने के बाद जो कुछ भी हमें यहाँ पर मिलेगा, ये क्या मिलेगा हमें, ये हमें मिलेगा होमोजिनाइ होमोजिनेट मिलेगा। क्यों होमोजिनेट मिलेगा? क्योंकि ये जो पूरा प्रोसेस था जिसमें मैंने इसे मिक्सर में डालकर, मीडियम में डालकर, मिक्सर में डालकर घुमाया है, ये पूरा प्रोसेस कहलाता है होमोजेनाइजेशन। ठीक है, होमोजेनाइजेशन। तो जो भी चीज़ मुझे इसको घुमाने के बाद मिलेगी वो क्या कहलाएगी, होमोजिनेट कहलाएगी। ठीक है, फिर जो भाई जो कुछ भी घुमाने के बाद मिक्सर में मुझे यहाँ पर मिला होमोजिनेट, मैंने उसे क्या किया, एक टेस्ट ट्यूब में डाला। ठीक है, मैंने इसे एक टेस्ट ट्यूब में यहाँ पर डाल दिया। टेस्ट ट्यूब में डालने के बाद मैंने क्या किया, इस टेस्ट ट्यूब को मैंने एक centrifuge मशीन में डाला। ठीक है, centrifuge मशीन में मैंने इस टेस्ट ट्यूब को रखा। इस centrifuge मशीन की मैंने स्पीड फिक्स की, ठीक है, और स्पीड के साथ साथ टाइम फिक्स किया, यानी कि कितनी तेज़ और कितनी देर तक के इसने घूमना है। ठीक है, इसे centrifuge मशीन इसलिए कहते हैं क्योंकि गोल गोल घूमती है। ठीक है, अब मैंने इसे डालकर घुमाया। इसे डालकर घुमाने के बाद क्या हुआ, सेल के जो जो हिस्से टूट कर अलहदा हो गए वो यहाँ पर नीचे जमते गए। ठीक है, जो चीज़ जमी हुई है वो तो मुझे आसानी से मिल जाएगी, और जो चीज़ इसके अंदर अभी भी घुली हुई है, मिक्स हुई हुई है, वो मुझे कैसे मैं उसे अलहदा कर सकती हूँ, है ना। सोचिए ना आप लोग एक दफ़ा, अगर पानी में आ, मैंने चीनी घुलाई है, जो चीनी ज़्यादा होकर नीचे जम गई है, मैं पानी बाहर निकाल कर उस चीज़ को अलग कर लूँगी, उस चीनी को मैं अलग कर सकती हूँ आराम से। क्यों? क्योंकि वो तो नीचे बैठी हुई है, वो तो नीचे उसकी तह जमी हुई है, वो तो मैं आराम से अलग कर सकती हूँ। लेकिन जो चीज़ पानी के अंदर मिक्स हो चुकी है, जो चीनी, मैं उसे कैसे अलग करूँ? समझ आ रही है ना आप लोगों को? तो ये जो नीचे सेडिमेंट सेडिमेंट ये जो हमें नीचे मिला है, या इसे पैलेट भी कहते हैं, ये तो मैं आसानी से अलग कर लूंगी, ये अलग हो गया है। ठीक है, मैं इसे अलग कैसे करूंगी? बाकी जो ऊपर ये जितना कुछ भी है उसको कहते हैं सुपरनेटेंट। ऊपर जो फ्लूइड है जिसके अंदर ऊपर जो मेरा होमोजिनेट बचा है, जिसमें से अभी तक के चीज़ें अलहदा नहीं हुई हैं, वो कहलाता है मेरे पास होमोजिनेट। ठीक है, अब मैं क्या करूंगी, सेडिमेंट को अलग कर लूंगी और इसमें से जो होमोजिनेट बचा है ना, उस होमोजिनेट को मैं एक नई खाली टेस्ट ट्यूब में निकाल लूंगी। ठीक है, अब इसके अंदर कोई सेडिमेंट नहीं है, इसके अंदर जैसे मैंने पहली दफ़ा पूरा का पूरा होमोजिनेट डाला था ना, वैसे ही इसमें से बचा हुआ बाकी का पूरा का पूरा होमोजिनेट है। ठीक है, फिर से मैं इसे centrifuge मशीन में रखूंगी, फिर से यहाँ पर कुछ चीज़ें अलहदा हो जाएंगी। ठीक है, फिर मैं क्या करूँगी, इन चीज़ों को अलग कर लूँगी और इसमें से जो कुछ भी बचा है, अब यहाँ पर जो जो सेट सुपरनेटेंट है, यानी कि जो कुछ भी अभी तक का अलहदा नहीं हुआ है, फिर मैं उस फ्लूइड को एक नई खाली टेस्ट ट्यूब में निकालूंगी। सही है, फिर उस खाली टेस्ट ट्यूब में से फिर मुझे कुछ सेडिमेंट मिलेंगे, फिर मैं उन्हें अलग कर कर इसे मज़ीद एक खाली टेस्ट ट्यूब में निकालूंगी। इस तरीके से मैं बार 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 स्पीड बढ़ा बढ़ा कर, क्योंकि इतनी स्पीड पर जो चीज़ें अलग नहीं हुई तो दोबारा ही वो स्पीड रखने का फ़ायदा, जब मैं दूसरी दफ़ा रखूँगी तो स्पीड मज़ीद बढ़ा के रखूँगी, ठीक है ना। अगर मैं मिक्सर मशीन में एग्जाम्पल सबसे लो स्लो स्पीड पर कुछ कर रही हूँ तो कुछ अच्छे तरीके से नहीं ग्राइंड हो पा रहा, तो मैं क्या करूँगी, स्पीड बढ़ाऊंगी ना, तभी तो वो और ज़्यादा अच्छे से ग्राइंड होगा। एक दफ़ा जब मैंने सेडिमेंट अलग किया, दूसरी दफ़ा सुपरनेटेंट को नेक्स्ट टेस्ट ट्यूब में निकाल के दोबारा से सेंट्रीफ्यूज किया, उसे मैं कहूँगी री सेंट्रीफ्यूज। री का मतलब दोबारा, मैंने दोबारा से सेंट्रीफ्यूज किया तो मैं क्या करूँगी, स्पीड मज़ीद बढ़ाऊंगी। फिर मैंने इसमें से सेडिमेंट अलग किया, फिर दोबारा होम सुपरनेटेंट को री सेंट्रीफ्यूज किया, फिर मैं स्पीड मज़ीद बढ़ाऊंगी। इस तरीके से मैं काफ़ी दफ़ा ये प्रोसेस रिपीट करूँगी ताकि एक एक चीज़ मुझे अच्छे तरीके से अलहदा अलहदा हिस्सों में मिल जाए। और जब ऐसा हो जाएगा तो ये प्रोसेस स्टॉप हो जाएगा। फिर मुझे ये जितनी भी चीज़ें मिलेंगी, इसमें से जो सेडिमेंट मिला था, इसमें से जो सेडिमेंट मिला था, इसमें जो सेडिमेंट मिला था, इस बा, पहली बारी में क्या चीज़ें मिली हैं, दूसरी बारी में क्या चीज़ें मिली हैं, तीसरी बारी में क्या चीज़ें मिली हैं, ये मुझे आँख से तो पता नहीं चलेगा ना। फिर मैं ये चीज़ें माइक्रोस्कोप में रखकर चेक करूँगी कि मुझे पहली बारी में क्या मिला, दूसरी बारी में क्या मिला, तीसरी बारी में क्या मिला, आ, कौन सा न्यूक्लियस था, कौन सा माइटोकॉन्ड्रिया था, किसका क्या काम था, ये सारी चीज़ें फिर माइक्रोस्कोप के अंदर ऑब्जर्व की जाएंगी। ठीक है, तो आज के लिए हम ये वाला टॉपिक रखते हैं। अगर इस टॉपिक में कुछ भी कुछ भी कुछ भी एक चीज़ भी आप लोगों को कंफ्यूज कर रही है तो प्लीज़ मुझसे आप लोग कमेंट्स में पूछिए, मैं आप लोगों को दोबारा बताऊंगी। ठीक है, तो चलें फिर नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो के साथ पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज़।